ये स्वी साब की अधेक्षता में जो मीटिंग हमारी हुई थी उस मीटिंग में ये निर्धार्थ किया गया कि जो भी माइग्रेंट लेवर बाहर से आएंगे उनके उपर एक तो क्रेक्टर वेरिफिकेशन उनकी की जाएगी character verification का उदेशय ये है कि एक तो जो migrant level आ रहे हैं कि आउनके पास वो दस्तवेज हैं जिसके अधार पे वो हिमाचल आ रहे हैं दूसरा है कि कोई bad character हिमाचल में entry तो नहीं कर रहा है तीसरा है कि कोई भी अपरादी घटना होती है तो हमें police को ये पहले से घ्यात होगा कि कौन सब्यक्ति हिमाचल में entry किया है और कौन सब्यक्ति हिमाचल से बाहर गया है तो ये तीन चार बाते हैं इन बातों को लेकर ही जो character verification है migrant labor की वो की जारी है ये अब एक प्रैक्टिस बन जाएगी हमारी क्योंकि अब हम वहां एक तो cctv इंस्टॉल कर रहे हैं बाकी जो उनके दस्तावेज चेक किया जाएंगे तो इस तरह का कोई भी व्यक्ति हिमाचल में entry ना करें जिसका कोई दस्तावेज नहीं है